भारत की तरफ से चावल के निर्यात पर लगाई गई पाबंदी की वजह से चावल का निर्यात बाजार भारत के हाथ से लगातार फिसल रहा है और दूसरे चावल निर्यातक देश इस मार्केट को अपनी इस मार्केट में अपनी जगह बना रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र की संस्था फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक वैश्विक बाजार में भारत की तरफ से रोकी गई सप्लाई की भरपाई Thailand, Pakistan, Myanmar और कंबोडिया कर सकते हैं। इस साल एशियाई देशों का चावल निर्यात करीब छह फीसद बढ़कर पाँच दशमलव पाँच चार करोड़ टन पहुंच सकता है। पिछले साल भारत दुनिया का सबसे बड़ा चावल निर्यातक देश था, लेकिन निर्यात पर पाबंदी की वजह से ये औहदा कह लीजिए, ये जगह कह लीजिए, भारत इससे इस पर अब नहीं रहा। सर, कैसे फिर से हासिल कर सकता है भारत ये बाजार?
अभी मुश्किल दिखता है इसको। अगर हम सैन्य भाषा का इस्तेमाल करें तो ये कोलेट्रल डैमेज है और ये डैमेज भारत ने खुद अपने एक्सपोर्ट संभावनाओं पर लिया है, क्योंकि भारत में में चावल की महंगाई है, अनाज की महंगाई है और इस वजह से सरकार ने पहले गेहूं का निर्यात रोका और उसके बाद चावल के निर्यात पर भी पाबंदी लगा दी। चावल के निर्यात की पाबंदी ने भारतीय कृषि निर्यातों के एक बहुत बड़े बाजार को बंद कर दिया और वही ऐसा ही होता है, बाजार से जैसे ही भारत बाहर निकला बाकी देशों ने उस बाजार में अपनी जगह बना ली। अब दोबारा बाजार को हासिल करना चुनौतीपूर्ण है और ख़ासतौर से वो निर्यात खुलने की संभावनाएं सीमित है, क्योंकि जब सरकार ने पाँच साल तक मुफ्त अनाज की स्कीम को बढ़ा दिया है जिसमें अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज दिया जाना है, तो पहली सबसे बड़ी चुनौती खाद्य सुरक्षा भारत में सुरक्षित करने की होगी और इसलिए सरकार ज़्यादा से ज़्यादा अनाज खरीदने की कोशिश करेगी बाजार से। अभी रबी का घाटा, ये रबी के दौरान जो सरकारी खरीद का घाटा था वो पूरा ही नहीं हुआ, क्योंकि दो साल से सरकार की खरीद कम हो रही है और खरीफ की खरीद के आंकड़े हमारे सामने नहीं आए हैं, अभी शुरू हुई है, सुस्त रफ्तार है। ऐसी स्थिति में भारत के लिए के लिए इस बाजार को वापस हासिल करना अगले छः महीनों में तो मुश्किल होने वाला है, क्योंकि चुनाव तक खाद्य महंगाई को देखते हुए इस बात की संभावना नहीं है कि सरकार चावल के निर्यात को दोबारा खोलेगी।